Hello student, welcome back to this channel. तो डियर, आज के लेक्चर के आ, को स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बता देता हूँ, यदि आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा तो ऊपर आई बटन के अंदर आपको पार्ट मिल जाएगा, पहले उसको वॉच कर लीजिएगा, फिर हमारा कनेक्शन बना रहेगा, ठीक है। और एक प्यार सी स्माइल से स्टार्ट करेंगे। आज के इस टॉपिक के अंदर आपको एक ही कंटेंट, मतलब एक ही टॉपिक हम यहाँ पर करेंगे, एक ही टाइप का कंटेंट जैसे हम करेंगे, and that is important for our exam, ठीक है। तो उसको सीखेंगे आसानी से। तो let's start this one कि आज का हमारा टॉपिक क्या है। बहुत छोटी सी वीडियो होने वाली है कि we want to prove that the circles, हम प्रूव करना चाहते हैं कि जो हमारे पास सर्कल है, अरे सर्कल कहाँ पर लिखे है सर? आप यदि रिवीजन करके आए तो आपको पता होगा कि ये जो कंबाइंड जब आप इनको करोगे, this is the equation of a sphere and this is the equation of plane. एक sphere और प्लेन जब एक साथ आते तो एक सर्कल फॉर्म होता है उनकी intersection से, ठीक है। तो इसको हम एज अ सर्कल लेकर चलेंगे। ये हमारा फर्स्ट सर्कल हुआ और ये हमारे पास क्या होगा, सेकंड सर्कल। तो हमारे पास दो सर्कल है। हम प्रूफ क्या करना चाहते हैं dear, we want to prove that कि ये जो सर्कल हमारे पास आ रहे हैं ये लाई करेंगे on the same sphere and we want to find that equation of that sphere. हम ये बताना चाहेंगे, हम ये करेंगे कि हमारे पास जो भी सर्कल बनेगा वो एक ही sphere के ऊपर लाई करते हैं, ठीक है। अब कैसे करोगे राजे, एक चीज़ थोड़ी सी कॉमन आपको यहाँ पर डायग्राम बनाकर यदि हम दिखाने की कोशिश करें तो एक ऐसा हम sphere ले सकते हैं, ठीक है। इस sphere के अंदर आप एक सर्कल, जब आप इसको किसी प्लेन से कट करोगे डियर, जब when we cut this one with some plane, जब आप इसको किसी प्लेन से कट करोगे कुछ इस वे के अंदर, ठीक है, ऐसा हम यदि कट करने की कोशिश करें तो डियर हमारे पास क्या होगा, एक सर्कल फॉर्म होगा। और वो सर्कल कहाँ पर होगा, इस पोजीशन पर। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इस पोजीशन के ऊपर आपके पास एक सर्कल फॉर्म हो जाएगा आफ्टर कटिंग, ठीक है। अब ये जो सर्कल आपका फॉर्म हुआ डियर, इस सर्कल से पास करता है, एक मिनट मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ओके, ये मेरे फेस के ऊपर आ गया, अब ठीक रहेगा आपको, ठीक है। तो ये जो आपके पास ऊपर सर्कल दिख रहा है हमें ना, ये जो सर्कल हमें डियर दिख रहा है, ये वाला सर्कल, इस सर्कल, तो आपका आपके पास क्या रहेगा, एक ऊपर वाला sphere और प्लेन है तो एक सर्कल जी आपके पास बन जाएगा, ठीक है। एक आपका जो दूसरे वाला sphere और प्लेन दिया हुआ है तो उसका भी एक अलग से सर्कल बन जाएगा। लेकिन we want to prove that कि फॉर this particular आपका sphere एंड प्लेन के लिए और दूसरा जो आपके पास sphere एंड प्लेन के लिए जो आपका सर्कल है वो किसी सेम हमारे किसके ऊपर लाई करेगा, किसी सेम sphere के ऊपर लाई करेगा, लाइक this one. ये जो सर्कल है किसी एक sphere के ऊपर लाई कर रहा है, मतलब बनेंगे तो दो सर्कल, लेकिन that both lie on the same same sphere, we want to show that. अब कैसे करोगे वो देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले स्ट्रेटेजी तो ये रहेगी एग्जाम के अंदर यदि आपको ऐसा क्वेश्चन आता है तो डियर आप करोगे क्या कि आप पहले गिवन लिखना स्टार्ट कर दो कि हमें गिवन क्या, थोड़ा सा हमारा फ्लो बनता चलेगा। तो हम लिखेंगे जहां पर कि हमें गिवन दिया हुआ है dear, the equation of the given circle, हमने इसको नंबर वन एंड नंबर टू मान लेना। डियर अब आपको याद होगा प्रीवियस लेक्चर के अंदर जब भी आपके पास एक sphere एंड प्लेन दिया जाता था तो हम उससे वो एक सर्कल बनता तो सर्कल से पास करते एक न्यू sphere बनाते थे और उसको बनाने का जो मेथड आपको याद है वो क्या रहता था जी यहाँ पर line देखो, the equation of any sphere through the circle one, यदि हम वन की बात करें, जो हमारा वन का सर्कल बन रहा है, इससे पास होता हुआ यदि हम sphere फाइंड करना चाहते हैं तो हम कैसे करते हैं, हम हमारे पहले sphere को उठा लेते हैं, ठीक है, इक्वल टू जीरो वाला छोड़कर जो भी उसका बनता है, ठीक है, वो हम उठा लेते हैं left hand side, plus some constant K one के साथ हम क्या लगा देते हैं, प्लेन की इक्वेशन और इज इक्वल टू जीरो रख देते हैं और इसको हमने थ्री मार्क कर दिया। राजेश जी जो इक्वेशन आती है यदि आप इसको ओपन करेंगे तो it is the equation of a sphere. तो डेफिनेटली अब इक्वेशन ऑफ sphere क्यों होगी, because इसके अंदर एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर का ऑप्शन कितना रहेगा, सेम रहेगा। इसके अंदर आपके पास सिर्फ एक्स वाई जेड वाली टर्म ही मिलेंगे, कोई भी मिक्सिंग टर्म नहीं मिलेंगी, तो डेफिनेटली ये एक इक्वेशन ऑफ sphere रहेगी, ठीक है। तो हमने एक इक्वेशन हमने पहले वाले से उठा लेनी है और ऐसे ही dear on the same line आप क्या करोगे, इक्वेशन नंबर टू से इस पूरे को एक ब्रैकेट के अंदर डाल देना, ठीक है, इक्वल टू जीरो छोड़कर, फिर प्लस कोई कांस्टेंट के टू हमारे पास होगा और उसके साथ हम ये प्लेन लगाने वाले हैं। तो देखें नीचे एक स्माइल के साथ हमने सेम line के ऊपर करना डियर कि हमारे पास द इक्वेशन जो रहेगी, the equation of any sphere through the circle number two is, अब सर्कल नंबर टू से हमने करनी है तो जो हमारा सेकंड वाला sphere था प्लस के टू लगा दिया और साथ में सेकंड वाला प्लेन लगा दिया is equal to three and four. तो ये हमारे पास दो sphere बन चुके हैं। अब ध्यान देना जहां पर डियर हमारे पास दो sphere बन चुके हैं, लेकिन हम हमारे क्वेश्चन के अंदर क्या प्रूव करना चाहते हैं, we want to prove that कि ये जो दो सर्कल आपके पास दिए थे वो एक ही sphere के ऊपर लाई करे, लेकिन we reach at the point जहां पर हमने दो अलग से sphere निकाल कर रखे हैं। लेकिन if we want to say that कि यस कि वो सर्कल एक ही sphere से पास करते तो कहीं ना कहीं सम के वन और के टू की वैल्यूज के लिए आपकी three and fourth equation same आएगी। मैं नहीं कहता ऐसे बहुत सारे sphere होंगे वहां से पास करते होंगे जो अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन कुछ sphere ऐसे भी होंगे जो कॉमन रहेंगे जिनके ऊपर दोनों के दोनों सर्कल आपके आ सकते हैं, that is for some values of K one and K two. क्या हम उन के वन और के टू को फाइंड कर सकते हैं? यदि हम ऐसी के वन और के टू को फाइंड कर लें जिनके लिए आपका equation number three and four same answer देगा, तो इसका मीनिंग हमारा वो पार्ट है वो प्रूव हो जाएगा। And by using K one and K two we find that sphere, हम एक ऐसा sphere फाइंड कर लेंगे जो दोनों आपके सर्कल्स को अपने ऊपर कंटेन करेगा, ठीक है, अपने ऊपर लाई करने देगा। तो कैसे करेंगे, आगे मूव करते हैं, ठीक है, नेक्स्ट line देखेंगे। अब डियर हम यहाँ पर वही वाली कंडीशन अप्लाई करने वाले हैं कि we want to apply the condition कि if the circle one and two lie on the same sphere, यदि वो दोनों सेम sphere के ऊपर लाई करेंगे तो फिर कहीं ना कहीं कुछ सम वैल्यूज ऑफ के वन और के टू के लिए हमारे पास थ्री एंड फोर्थ इक्वेशन क्या होनी चाहिए, सेम आनी चाहिए। ये इक्वेशन नंबर थ्री थी और जे फोर, यदि ये सेम रिप्रेजेंट करेगा, सेम sphere हमारे पास आएगा, तो डेफिनेटली दो अलग सर्कल आपके एक ही sphere पे ऊपर आएंगे। अब हम कहते हैं कि के वन के टू के लिए, तो हम इनको आपस में सॉल्व करेंगे डियर। अब ये दो इक्वेशन आपस में सॉल्व कब होगी, देखो X square Y square Z square coefficient इसके अंदर भी वन और इसके अंदर भी वन है, तो फिर बचेगा क्या, खाली एक्स के कोफिशिएंट, वाई के कोफिशिएंट, जेड के कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म बचेगी। यदि ये दोनों सेम होंगे तो एक्स का कोफिशिएंट सेम होना चाहिए, वाई का कोफिशिएंट सेम होना चाहिए, जेड का कोफिशिएंट सेम होना चाहिए और कांस्टेंट टर्म सेम होनी चाहिए दोनों के अंदर। तो हम उन्हीं सभी को इक्वेट कर देंगे। अब ध्यान से देखना, नेक्स्ट line में जहां पर क्या लिखने वाला हूं, equating coefficient in three and four. सबसे पहले आप क्या करोगे, कोफिशिएंट ऑफ एक्स को हम इक्वेट करेंगे, ठीक है। तो डियर हम क्या कर लेते हैं, दोनों के अंदर कोफिशिएंट ऑफ एक्स को इक्वेट कर लो, ठीक है। कोफिशिएंट ऑफ एक्स, अब देखो पहले के अंदर कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या आपके पास आएगा, जहां से देखो इसके अंदर जे आपका एक्स वाली टर्म बढ़ रही है, लेकिन इधर कोई भी एक्स वाली टर्म नहीं, तो इसके अंदर आपका कोफिशिएंट आएगा माइनस टू। लेकिन जो दूसरे वाली इक्वेशन है जहां पर माइनस का थ्री मिल रहा और यहाँ पर के टू आपको मिल जाएगा। मतलब थर्ड इक्वेशन के अंदर कोफिशिएंट ऑफ एक्स को इक्वल रखना है जो फोर्थ इक्वेशन के अंदर कोफिशिएंट ऑफ एक्स है। तो थर्ड वाला कितना आपका खाली माइनस का टू है, हमें आगे पीछे मूव करना पड़ेगा। तो इसका मीनिंग माइनस टू हमारे पास इक्वल रहेगा इस माइनस थ्री और उधर से क्या आ रहा प्लस के टू के इक्वल आ रहा है, ठीक है। और यदि आप जहाँ से सॉल्व करें तो डियर आपके पास के टू की वैल्यू आ जाएगी minus three minus two plus one that is plus का वन हमारे पास वैल्यू निकल कर सामने आ जाएगी। किसकी, के टू की वैल्यू। हमने खाली कोफिशिएंट ऑफ एक्स को इक्वल रखा और वहां से हमारे पास के टू की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। सब्र करना, मुझे पता है कि मेरे पीछे है वो वैल्यू, लेकिन जस्ट वेट करना। ऐसे हम क्या करेंगे डियर, कोफिशिएंट ऑफ वाई को इक्वेट करेंगे, ऐसे हम कोफिशिएंट ऑफ जेड को इक्वेट करेंगे और ऐसे ही हम कांस्टेंट टर्म को भी इक्वेट करेंगे, ठीक है। कांस्टेंट टर्म यदि आपके पास सारे की सारी चीज़ें एक दूसरे के साथ इक्वेट करेगी तभी वो एक ही sphere को रिप्रेजेंट कर पाएंगे, ठीक है। अब y की तरफ चलेंगे, मैंने k2 की वैल्यू दिखा दी आपको, वन आ चुकी है। अब y का ऑप्शन हम इक्वेट करने चलेंगे, वापस कोई पेन और यूज़ कर लेते हैं, रेड पेन यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। आ जाओ वापस इक्वेशन नंबर थ्री के अंदर चलेंगे। अब थ्री के अंदर y का ऑप्शन एक तो डियर आपके पास थ्री मिल रहा है और इधर आपके पास क्या मिल रहा है, आ, क्या फाइव के वन। तो पहले इसको लिख ले, three plus five K one याद रखना, थ्री प्लस फाइव के वन हमारे पास रहेगा y का ऑप्शन थर्ड वाले के अंदर। और फोर्थ वाले के अंदर क्या आ रहा है हमारे पास माइनस का फोर आ रहा और इधर हमारे पास प्लस का टू के टू आ जाएगा, प्लस का टू के टू। क्या आ रहा माइनस का फोर हमारे पास, माइनस का फोर प्लस टू के टू, ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गई। डियर अब जहां पर थोड़ा सा वेट करना अभी के लिए, अब हम कोफिशिएंट ऑफ जेड की बात कर लेंगे, दोनों के अंदर की कोफिशिएंट ऑफ जेड हमारे पास क्या रहा है राजे, इसके अंदर देखो जी प्लस का फोर आ रहा है और इधर आपका सिक्स इंटू के वन आ जाएगा। एक बार याद रखना क्या आ जाएगा, प्लस का फोर आ जाएगा, सिक्स इंटू के वन आ जाएगा, ठीक है। और ऐसे हमारे पास दूसरी इक्वेशन जो है उसके अंदर देख लो क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है और इधर हमारे पास माइनस सेवन के टू आ रहा है, five minus seven K two.
five minus seven K two जी हमारे पास आ रहा है, ठीक है। और जो हमारे पास लास्ट में बचता है कांस्टेंट टर्म दोनों के अंदर देख लो, इधर हमारे पास माइनस का फाइव है और आपका प्लस के वन आ जाएगा। यहाँ पर देखो इसका प्लस वन है ना, तो plus K one minus five constant term जो आपके आपके पास रहेगी हमारे पास माइनस का फाइव है और प्लस का के वन है। और दूसरे के अंदर हम देख लेते हैं हमारे पास कांस्टेंट टर्म क्या आ रही है, इधर खाली माइनस सिक्स आ रही है, के टू वाली कांस्टेंट टर्म आपके पास नहीं है तो माइनस का के टू आ रहा है, कांस्टेंट टर्म नहीं है तो माइनस का के टू माइनस का सिक्स। तो डियर यदि आप जहाँ से निकालने की कोशिश करोगे तो के वन की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी, हम निकालने की कोशिश करते हैं के वन की value minus six plus five, तो ये आंसर माइनस का वन आ जाएगा। अब के टू की वैल्यू और के वन की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है। यदि आप इसको फाइव एंड इसको सिक्स रिप्रेजेंट करना चाहेंगे तो ये जो के वन और के टू हमारे पास आए हैं हम इनको फाइव के अंदर रखेंगे। कि फाइव इम्प्लाइज हमारे पास देखो थ्री है plus five into K one की वैल्यू जहाँ पर मैं पुट करने वाला हूँ, के वन की वैल्यू हमारे पास माइनस का वन है और दूसरी तरफ माइनस का फोर प्लस टू इंटू और के टू की वैल्यू हमारे पास कितनी प्लस का वन है। देखेंगे आंसर क्या आएगा, इधर आ गया थ्री माइनस का फाइव और उधर आ गया माइनस फोर प्लस टू। तो डियर हमारे पास I think मेरे को लग रहा है कि इधर माइनस टू और इधर भी माइनस टू, जो हमारा ट्रू हो रहा है। हमारा मेन टारगेट है कि हमें के वन और के टू ऐसे फाइंड करने हैं जिनके लिए आपकी equation number third and fourth same हो जाती है। यदि ऐसी के वन के टू फाइंड कर पाते तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो दो गिवन सर्कल है वो सेम sphere के ऊपर लाई करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपके पास एक्स का कोएफिशिएंट सेम होना चाहिए, वाई का कोएफिशिएंट सेम होना चाहिए, जेड का कोएफिशिएंट सेम होना और कांस्टेंट टर्म सेम होनी चाहिए। जब हमने कोएफिशिएंट ऑफ एक्स करा वहां से हमने के टू निकाल लिया, कोएफिशिएंट टर्म कांस्टेंट टर्म से हमें के वन निकल गया। अब कोएफिशिएंट ऑफ वाई को सेम होना पड़ेगा और के वन के टू जो हमने अभी निकाली वो वहां पर पुट करो, यदि वो सेटिस्फाई करेगा तो जैस, यदि नहीं करेगा तो पूरा क्वेश्चन यहाँ पर स्टॉप कर दिया जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जेड की, आ, इसकी तरफ चलेंगे, ठीक है। इसको यहीं पर कर लेते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर करवाता हूँ, फोर है के इंटू यहाँ पर माइनस का वन था और फाइव इंटू माइनस सेवन इसकी वैल्यू प्लस वन थी, तो ये आपका फोर माइनस सिक्स हो जाएगा, ये फोर माइनस सेवन है तो इसका भी answer minus two is equal to minus two आ रहा है, इसका मीनिंग ये भी आपके पास टू हो जाएगा। डियर इसका मीनिंग फॉर the के वन और के टू वैल्यू जो भी अभी हमने फाइंड आउट करी है वो हर एक इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है, वो हर एक इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है। तो therefore we can say that कि जैस हमारे पास एक ऐसा sphere रहेगा, तो therefore we can say that, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, तो देयरफॉर हमारे पास क्या होगा, हर एक चीज़ ट्रू आने के बाद हम लिख पाएंगे the circle, yes, the circle lie on the same sphere, lie on the same sphere and we want to find the equation of sphere. तो डियर आपके पास दो चॉइसेस है, मैं बताना चाहूँगा आपके पास दो चॉइसेस है, आपके पास के वन के टू आ चुका है, या तो आप के वन की वैल्यू थर्ड के अंदर रखो वो आपका sphere आ जाएगा, या फिर के टू की वैल्यू फोर के अंदर रखो वो भी आपका सेम आंसर आएगा। That does not matter कि आपने किसकी वैल्यू किसके अंदर रखनी है, आप दोनों ट्राई कर सकते हैं। के वन की वैल्यू को थ्री के अंदर रखकर sphere निकालो और के टू की वैल्यू को फोर के अंदर रखकर आप जब sphere निकालेंगे तो दोनों sphere आपके डियर सेम आएंगे, it is a guaranteed, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो भी हमें चाहिए तो हम के वन की वैल्यू जो प्लस वन है हमारे पास।
उसको क्या कर लेते हैं, इक्वेशन नंबर उसके अंदर रख लेते हैं, ठीक है। के वन की वैल्यू हमारे पास माइनस के वन है, तो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं कि हम सब्सटीट्यूट कर लेते हैं, ठीक है। Substituting K one is equal to minus one in equation number three, ठीक है। तो कर लो और उसके बाद हमारे पास क्या आ जाएगा रिजल्ट। तो देखो हमारे पास पहले तो इसका x square y square plus z square as it है और माइनस के टू एक्स है प्लस के थ्री वाई थे, आपको याद होगा, तो प्लस के फोर जेड माइनस का फाइव। तो ये एक इक्वेशन तो हमारी एज it चलेगी, ठीक है। इसके ऊपर तो कोई किंतु परंतु नहीं कर सकते हम। इक्वेशन नंबर थ्री के ऊपर ये पूरे का पूरा डिटो कॉपी मैंने उतार दिया यहाँ पर, ठीक है। प्लस के वन लिखेंगे माइनस वन, फिर इस प्लेन की इक्वेशन साथ में हम लिखेंगे और उसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। अब के वन की वैल्यू तो माइनस का वन है और साथ में जो प्लेन बन रहा था डियर वो आपके पास अभी मैंने लर्न करा फाइव वाई था, सिक्स जेड था, प्लस का one is equal to zero. बस जो इसको सॉल्व कर लो, एक्स स्क्वायर आ जाएगा, वाई स्क्वायर आ जाएगा, Z square minus two x plus का थ्री वाई प्लस का फोर जेड माइनस का फाइव, इधर ओपन द ब्रैकेट माइनस के फाइव वाई माइनस के सिक्स जेड और माइनस का वन आपके सामने रहेगा। तो my dear students, तो यहाँ से हमारे पास एक्स स्क्वायर आ जाएगा प्लस वाई स्क्वायर आ जाएगा, जेड स्क्वायर और माइनस के टू एक्स और माइनस के टू वाई होंगे, माइनस फाइव वाई और प्लस थ्री वाई करेंगे तो माइनस के टू वाई और प्लस फोर जेड और माइनस सिक्स जेड तो माइनस के टू जेड और आपके पास माइनस वन एंड माइनस तो ये माइनस का सिक्स इक्वल टू जीरो आ जाएगा। तो this will be your required equation. तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि which is the required equation, which is the required equation of sphere, एक ऐसा sphere जिसके ऊपर दोनों के दोनों सर्कल आपके लाई करेंगे of the given data, एक रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ sphere, ठीक है। तो अब आप इसको चेक कर लो कैसे करना है, एक बार पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी आपके सामने बन चुकी है। आज के इस लेक्चर के अंदर हम टॉपिक वाइज मैंने आपको बोला था कि यार एक ही टॉपिक हम करेंगे तो आई आ, मतलब क्या मैंने अपना प्रॉमिस पूरा करा, एक ही होगा, लेकिन होमवर्क लेकर जाना, ठीक है। विदाउट होमवर्क कोई फायदा नहीं होगा, होमवर्क करो, ट्राई करो और देखो कि आपका होता है। अब होमवर्क के अंदर मैं आपको खाली दो क्वेश्चन देने वाला हूँ जो आपने करने हैं। Show that this two circle this and this आपके lie on the same sphere and find the equation, और ये क्वेश्चन भी आपका सेम रहेगा, मैंने बस खाली एक सर्कल लिख दिया, बाकी सारी स्टेटमेंट सेम रहेगी। इसके जो की पॉइंट्स रहते हैं वो एक बार मैं आपको समझा देता हूँ एक बार फिर से, जस्ट हम एक छोटी सी रिवीजन करेंगे। जो हमारे पास पहले वाला दिया होता है, हम सर्कल जो भी हमारे पास दिए हुए हैं दो, उनके अंदर से पास करते sphere कैसे बनाते हैं। मान लो जी हमारा पहले वाला sphere है, लिख लिया, प्लस हम के वन इंटू ये प्लेन लिख लिया is equal to zero, हमारी इक्वेशन बन गई। ये दूसरे वाला sphere रहता है प्लस ये के टू और ये दूसरे वाला plane is equal to zero हम कर लेते हैं। अब ये हमारे पास न्यू थ्री एंड फोर बन जाते हैं और ये इस सर्कल से, मतलब ये पहले वाले और दूसरे वाले इस सर्कल से पास होने वाले sphere मान ले, मानकर चल रहे हैं, ठीक है। अब हमारा कहना है कि वो दोनों के दोनों सर्कल सेम sphere के ऊपर लाई करने चाहिए, लेकिन हमारे पास दो अलग sphere आ रहे हैं, तो इसका मीनिंग यदि वो ऐसी चीज ट्रू है तो for some values of K one and K two, हर एक वैल्यू के लिए नहीं होगा, for some particular value of K one और के टू के लिए हमारे पास ये दोनों sphere यदि हम कोइंसाइड मतलब उसको एक कर सकते हैं, तो मतलब यदि हम ऐसा K one K two find कर सकते हैं जिनकी वैल्यूज के लिए आपके ये थर्ड एंड फोर्थ दोनों सेम हो जाए तो हम कहेंगे कि ऊपर वाले दो सर्कल इस प्लेन, इस sphere के ऊपर लाई कर रहे हैं, दैट इज इस सेम प्लेन के ऊपर लाई कर रहे हैं। तो उसको करेंगे स्ट्रेटजी क्या थी, इसके अंदर आप ब्रैकेट ब्रैकेट ओपन कर लेना, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स अलग कर लेना, वाई और जेड कर लेना, कांस्टेंट हो इसके अंदर भी खाली एक line लिखनी है कि थ्री एंड फोर आपके पास जो है वो सेम sphere को आपके रिप्रेजेंट करेंगे कब, जब उनके कॉफिशिएंट इक्वेट किए जाएंगे। तो कॉफिशिएंट इक्वेट करने से आपके पास हो सकता है कि दो वैल्यूज डायरेक्ट आ जाए या फिर डायरेक्ट नहीं भी आए तो आप उनको सॉल्व करने के बाद के वन और के टू की वैल्यू आपको निकालनी पड़ती है। तो you have to do this, तो आपको वो करना चाहिए, ठीक है। आप किन्हीं दो को सॉल्व करके के वन के टू की वैल्यू निकाल लेना, फिर वो वैल्यूज ऑफ के वन और के टू को, बिकॉज टोटल आपके पास चार बनेगी। आई रिपीट दिस वन, आपके पास कॉफिशिएंट ऑफ एक्स को इक्वेट करेंगे, कॉफिशिएंट वाई को इक्वेट करेंगे, कॉफिशिएंट ऑफ जेड को इक्वेट करेंगे और कांस्टेंट टर्म को आप इक्वेट करेंगे। टोटल चार इक्वेशंस बनेंगी वेरिएबल के वन एंड के टू के अंदर। किन्हीं दो को आप आपस में सॉल्व करके के वन के टू निकाल लेना और जो वैल्यूज आ जाएगी उसको थर्ड एंड फोर्थ के अंदर पुट करवा के देख लेना क्या वो उनको भी सेटिस्फाई कर रही है, क्या आंसर ट्रू आ रहा है। यदि आंसर ट्रू आ रहा होगा तो वो के वन और के टू की वैल्यू सिलेक्ट हो जाएगी। यदि आंसर ट्रू नहीं आ रहा होगा, मीन मान लो कि के वन के टू की वैल्यू किसी एक इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करे, इसका मीनिंग हम कभी भी ऐसी के वन के टू वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे जिनके लिए दोनों सेम होंगे। तो उस केस के अंदर जो गिवन सर्कल होंगे आपके पास वो सेम sphere से पास नहीं करेंगे, ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। लेकिन तो डियर इन दो क्वेश्चन के अंदर आपका आंसर पहले की तरह ट्रू केस में ही जाएगा कि यस, कि आपका एक ना एक sphere आपके पास आ जाएगा, लेकिन आप कितनी शिद्दत से करते हो, कितना मन लगाकर करते हो, उसके ऊपर डिपेंड करता है। सो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप आ, मत आ, भूलना, आपने क्या करना होता है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना होता है। और जो भी आपके जीनियर जूनियर है, जीनियर नहीं, आपके जितने भी जूनियर है सीनियर है, यदि आपको वो नोन है, ठीक है, यदि आप उनसे जानते हो, यदि आप कुछ करना चाहते हो, आपके सर कमल सर के लिए कुछ करना चाहते हो, इस सर आप काफ़ी मतलब टाइम से यहाँ पर मेहनत करते हो, ठीक है, बीच बीच में आप रुक गए थे तो इसलिए आपका चैनल भी रुक गया, लेकिन वी वांट टू अगेन हम इसको क्या करना चाहते हैं, अपलिफ्ट करना चाहते हैं। आप फ्री में पढ़ रहे हो तो आपको लगे कि यार we have to need, we need to do something for sir, तो आप बस इनको जितना हो सकता है उतना शेयर कीजिए, वीडियोस को ऑनलाइन देखने की कोशिश करिए, ऑफलाइन मत कीजिए करिए, ठीक है। इतनी सी रिक्वेस्ट है। Thank you for watching this one and God bless you all. Thank you, take care.